Hello, good morning. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ह्यूमन फिजियोलॉजी का second chapter breathing and exchange of gases. ठीक है, स्टार्ट करेंगे हम breathing and exchange of gases. Breathing and exchange of gases के अंदर सबसे पहले हमें क्या देखना है कि लोअर जो ऑर्गेनिज्म है, देखो मेन इस चैप्टर का टॉपिक क्या है बेटा अपना, ह्यूमन ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम करना। ठीक है, मेन यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। बट उससे पहले कुछ छोटे छोटे क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं, जैसे भाई आर्थ्रोपोडा उनके अंदर रेस्पिरेशन किससे होता है, एनिलिड्स के अंदर रेस्पिरेशन किसके थ्रू होता है। तो पहले हम लोअर ऑर्गेनिजम्स के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के बारे में लिखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट आप हेडिंग लगाइए। फर्स्ट हेडिंग क्या लगाएंगे हम, lower invertebrates. Lower invertebrates, lower invertebrates के अंदर जो गैस एक्सचेंज किस तरीके से होता है, तो आप क्या कहोगे इसके अंदर नॉर्मली जितने भी लोअर ऑर्गेनिज्म है उनके अंदर बॉडी सरफेस के थ्रू यानी डिफ्यूज़न के थ्रू क्या है, रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है। अब डिफ्यूज़न क्या होता है बेटा, डिफ्यूज़न क्या है, मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स या movement of gas from their from their higher concentration to lower concentration. ठीक है, हम क्या कहेंगे, गैसेस किधर से किधर मूव करेंगी, अपनी हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर। जैसे हम ये कहें कि अगर हमारे अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो वो किधर से किधर जाएगी, इनसाइड टू आउटसाइड। ठीक है, यानी जिधर क्या है कोई गैस ज़्यादा है, CO2 अगर इनसाइड ज़्यादा है तो वो किधर से किधर जाएगी, इनसाइड टू आउटसाइड चली जाएगी। ऑक्सीजन अगर बॉडी के अंदर कम है तो वो क्या है, ऑक्सीजन है वो आउटसाइड टू इनसाइड आ जाएगी। इसे हम बोलते हैं डिफ्यूजन। क्या है, गैसेस हैं वो किधर से किधर ट्रांसपोर्ट होंगी, अपनी हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाती है। ठीक है, तो लोअर इनवर्टिब्रेट्स के अंदर देखो बेटा हम क्या कहेंगे, एग्जाम्पल लिख लो पहले तो। लोअर इनवर्टिब्रेट्स के अंदर आते कौन कौन है, सबसे पहले लिखो लोअर इनवर्टिब्रेट्स।
लोअर इनवर्टिब्रेट्स के अंदर कौन कौन आता है? स्पॉन्जेस, सिलेंट्रेट, फ्लैटवॉर्म्स यानी पोरीफेरा, स्पॉन्जेस आते हैं उनके अंदर, सिलेंट्रेटा, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, फ्लैटवॉर्म, ठीक है। इसके अलावा हम क्या कहेंगे? अर्थवॉर्म, कॉकरोच, इंसेक्ट्स, कॉकरोच, ये सब क्या है बेटा? लोअर इनवर्टिब्रेट्स हैं। ये सारे क्या हैं? लोअर इनवर्टिब्रेट्स है। और क्या कहोगे इनके अंदर जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है वो मोस्टली हम ऊपर वालों के अंदर क्या कहेंगे? बाय डिफ्यूजन, बाय डिफ्यूजन या फिर क्या कहोगे? बाय बॉडी सरफेस, ठीक है, बाय डिफ्यूजन या फिर क्या कहोगे? बॉडी की सरफेस से ही क्या है, गैस एक्सचेंज हो जाता है। मतलब हम ये नहीं कहेंगे कि इनके अंदर कोई लंग्स होते हैं, कोई पाइप लाइक स्ट्रक्चर, कोई ट्रैकिया होती है, कुछ भी नहीं होता है इनके अंदर, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाओ बेटा, अर्थवॉर्म के अंदर अगर आप लोगों से पूछा जाए तो क्या बोलोगे? क्यूटिकल बाय स्किन, ठीक है, स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन होता है जिसे बोलेंगे क्यूटिकल। क्यूटिकल के थ्रू आंसर क्या आएगा भी? अर्थवॉर्म के अंदर जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस हो रहा है, जो गैस एक्सचेंज का प्रोसेस हो रहा है, वो किसके थ्रू होगा? क्यूटिकल के थ्रू। इंसेक्ट और कॉकरोच में क्या बोलोगे? ट्रैकियल सिस्टम। क्या आंसर आएगा? Tracheal system. Tracheal system को हम क्या बोलते हैं बेटा? ट्रैकियल सिस्टम का मतलब है network of tubes. Network of tube को बोलते हैं ट्रैकियल सिस्टम, ठीक है। इसके बाद में अगर हम फिश, प्रॉन फिश, मलस्का, यूनियो की बात करें, प्रॉन फिश, मोलस्क, यूनियो, इनकी बात करें तो ये सब बेटा पानी में है तो आप क्या कहोगे? गिल्स के थ्रू रेस्पिरेशन होता है।
किसके थ्रू होगा? गिल्स के थ्रू गैस एक्सचेंज या रेस्पिरेटरी ऑर्गन कुछ भी आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो भाई इनमें से आप लोगों का क्वेश्चन बनता है, एक बार फिर से देख लो क्या है। स्पॉन्जेस है, सिलेंट्रेट्स है, फ्लैटवॉर्म है, डिफ्यूजन के थ्रू होता है, बॉडी सरफेस के थ्रू। अर्थवॉर्म का अगर क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो क्या कहोगे? स्किन के थ्रू होता है और क्यूटिकल के थ्रू होता है। इंसेक्ट और कॉकरोच में, अर्थ आर्थ्रोपोडा के अंदर, आर्थ्रोपोडा में हम क्या बोलेंगे कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या होता है? ट्रैकियल सिस्टम या ट्यूब्स, नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स होता है। प्रॉन फिश, मोलस्का, यूनियो के अंदर क्या होते हैं? गिल्स होते हैं। तो ये हो गए सारे lower vertebrates, lower invertebrates sorry. अब क्या है, वर्टिब्रेट्स की बात करेंगे। नेक्स्ट किसकी बात करेंगे? वर्टिब्रेट्स की। तो यहाँ पे हेडिंग लगाओ वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स के अंदर हम क्या देखेंगे बेटा? फिशेस हैं, एम्फीबियंस हैं, रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं और मैमल्स हैं। ये किसके अंदर आएंगे? वर्टिब्रेट्स के अंदर। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं कौन कौन आते हैं। Fishes, reptiles, amphibians, birds and mammals. इन सब के अंदर भी हम रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं उनको लिख लेते हैं, ठीक है। इन सब के अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स को लिख लेंगे। तो फिशेस और फिशेस के अंदर क्या होते हैं बेटा? गिल्स। रेप्टाइल्स के अंदर क्या होते हैं? लंग्स। एम्फीबियंस के अंदर क्या होते हैं? गिल्स, ठीक है। एम्फीबियंस देखो क्या होते हैं बेटा, एम्फीबियंस हैं वो लैंड पे भी रह सकते हैं और वो पानी के अंदर भी रह सकते हैं। तो एम्फीबियंस के लिए हम क्या कहेंगे कि गिल्स तो होते ही हैं, इनके अंदर स्किन भी होती है, बक्कल कैविटी भी होती है। जैसे इसके अंदर है ना, फ्रॉग के लिए क्वेश्चन आता है बेटा आप लोगों के, किसके लिए क्वेश्चन आता है? फ्रॉग के लिए क्वेश्चन आता है। फ्रॉग के लिए क्या क्वेश्चन पूछा जाता है कि फ्रॉग के अंदर जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है उसका नाम बताओ। तो आप क्या कहोगे, फ्रॉग के अंदर भाई गिल्स भी होते हैं, फ्रॉग के अंदर स्किन के थ्रू भी होता है, फ्रॉग के अंदर लंग्स के थ्रू भी होता है। तो फ्रॉग तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट एम्फीबियन है जिसके अंदर गिल्स के थ्रू, स्किन के थ्रू, बक्कल कैविटी है, लंग्स के थ्रू, सबके थ्रू इनके अंदर क्या होता है, रेस्पिरेशन होता है, ठीक है। अपन ने गिल लिख लिए, स्किन लिख लिए, बक्कल कैविटी, लंग्स भी लिख लो।
ठीक है। रेप्टाइल्स के अंदर ओनली फॉर लंग्स, बर्ड्स के अंदर भी हम क्या कहेंगे? लंग्स, और हमारे अंदर भी, मैमल्स के अंदर भी हम क्या कहेंगे? लंग्स। तो ये भाई सारे जो ऑर्गेनिज्म हैं जितने भी, उनके क्या है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन हो गए। आपको इनमें से किसी पे भी क्वेश्चन मिल सकता है, ठीक है। तो आपको ये सारे लर्न करने हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे बेटा ह्यूमन का रेस्पिरेटरी सिस्टम। ओके, तो देखो इसके अंदर फर्स्ट सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं, ये क्या है? ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम है बेटा। ये क्या है? ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम है। इसको मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, थोड़ा देखो इसको ध्यान से, स्क्रीन पे आपको सारे वर्ड्स दिखाई दे रहे हैं क्या? देखो भाई इसके अंदर क्या है, चलिए देखो ये क्या दिया हुआ है, ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का डायग्राम है। मैं इसको फिर से ड्रॉ कर दूंगी, इसके ऊपर सारा लेबल कर देती हूँ, आप अभी समझिए इसको। सबसे ऊपर क्या दिया हुआ है बेटा, इस तरीके से ये देखो स्ट्रक्चर दी हुई है, इसे क्या बोलते हैं? एपिग्लोटिस। क्या बोलते हैं? एपिग्लोटिस। सबसे पहले भाई एपिग्लोटिस का मतलब समझिए क्या होता है। हमारे अंदर क्या होता है बेटा कि भाई इस तरीके से फूड पाइप और विंड पाइप होती हैं, यानी हम अब देखो ऐसे नहीं होती है, ऐसे आगे पीछे होती है, ठीक है। फूड पाइप और विंड पाइप हमारे अंदर इस तरीके से, लेकिन हम उसे ड्रॉ नहीं कर सकते तो हम ऐसे ड्रॉ करेंगे। और यहाँ पे इस तरीके से एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है। ये मान लो बेटा क्या है, फूड पाइप है, जिसे हम क्या बोलते हैं, इसोफेगस। फूड पाइप को हम क्या बोलते हैं, इसोफेगस। ये क्या है, विंड पाइप है, जिसे हम बोलते हैं ट्रैकिया। विंड पाइप को हम, ये देखो ये रही विंड पाइप, इसे हम क्या बोलते हैं, ट्रैकिया बोलते हैं। तो इनके ऊपर विंड पाइप का जो ये पोर है, जो इसकी ये ओपनिंग है, इसे क्या बोलते हैं बेटा, ग्लोटिस। इसे क्या बोलते हैं, ग्लोटिस, ठीक है। और दोनों पाइप्स के बीच में कार्टिलेजिनस फ्लैप होता है। बड़े ध्यान से लिख लें आप, क्या होता है यहाँ पे, ये क्या है, कार्टिलेजिनस फ्लैप। कार्टिलेजिनस क्या होता है? फ्लैप होता है। तो इस फ्लैप का काम क्या होता है? देखो, जब भी हम, जब भी हम फूड ले रहे हैं, ठीक है, तो जो फूड के पार्टिकल्स हैं वो विंड पाइप में ना चले जाएं, तो ये फ्लैप क्या करता है, इस तरीके से विंड पाइप को बंद कर देता है। ओके, ये आप यूं नहीं कहेंगे भी विंड पाइप बंद होगी अब हमें सांस कैसे आएगा, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये बहुत ही फास्ट प्रोसेस होता है, मतलब हमें फील भी नहीं होता। ओके, तो जब हम फूड को स्वेलोइंग कर रहे हैं, फूड अंदर जा रहा है, तो उस टाइम ये कार्टिलेजिनस जो फ्लैप है <clears throat> ये विंड पाइप को बंद कर देता है ताकि फूड के पार्टिकल्स इसमें ना चले जाएं। आप लोगों ने नोट किया होगा कि कभी-कभी खाना खाते टाइम अचानक से हमें क्या है, खांसी आने लग जाती है, है ना। तो उस टाइम क्या होता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि ये फ्लैप है ये विंड पाइप को बंद नहीं कर पाता, तो कुछ फूड पार्टिकल्स हैं वो विंड पाइप के अंदर चले जाते हैं, ठीक है। जब विंड पाइप के अंदर चले गए तो भाई विंड पाइप में फूड पार्टिकल्स थोड़ी जाएंगे, तो वो वापस रिवर्स उनका एक्शन होता है, तो हमें खांसी आने लग जाती है और वो फूड बाहर आ जाता है और फिर से फूड पाइप के अंदर चला जाता है। तो यहाँ पे कार्टिलेजिनस फ्लैप है जिसे हम क्या बोलते हैं, एपिग्लोटिस बोलते हैं। ओके, क्या बोलते हैं, एपिग्लोटिस। इसके बाद में देखिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट देखो बेटा, ये कार्टिलेजिनस फ्लैप है, इसे हम क्या बोलेंगे, एपिग्लोटिस। इसके बाद क्या है, लैरिंक्स, जिसे हम क्या बोलते हैं, लैरिंक्स को क्या बोलते हैं बेटा, वॉइस बॉक्स। क्या बोलते हैं, वॉइस बॉक्स। इसके बाद हमारे पास ये क्या है, ट्रैकिया। इसके अंदर आपको दिख रहे हैं इस तरीके से C shape cartilaginous rings. Trachea में क्या होते हैं, C shape cartilaginous rings, C shape cartilaginous ring. आगे देखिए इसके अंदर क्या दिया हुआ है, सी शेप कार्टिलेजिनस रिंग, ठीक है। ये सी शेप कार्टिलेजिनस रिंग्स हैं, इनका फंक्शन क्या होता है, इनका फंक्शन क्या होता है, तो आप क्या कहेंगे, ये जो कार्टिलेजिनस रिंग्स हैं कार्टिलेज के बने हुए हैं, ये क्या करते हैं, ट्रैकिया को कैलोप्सिंग ऑफ ट्रैकिया को बचाते हैं। कैलोप्स का मतलब क्या है? देखो प्रिवेंट फ्रॉम, क्या लिखोगे? Prevent from collapsing of trachea. C shape cartilaginous rings हैं, ये क्या करेंगे? ट्रैकिया को कैलोप्सिंग से बचाते हैं। कैलोप्सिंग का मतलब क्या है बेटा कि जब मान लो यहाँ पे एयर नहीं है तो ये पिचक ना जाए, ये नॉर्मल अपनी शेप में बनी रहे। तो कौन हेल्प करेगा? C shape cartilaginous rings. Okay, उसके बाद में देखो इन्होंने क्या बोला है, अब ट्रैकिया आगे जाके टू पार्ट्स में डिवाइड हो रही है। ट्रैकिया टू पार्ट्स में डिवाइड हो रही है, जिसे बोलते हैं प्राइमरी ब्रोंकस। ये देखिए लिखा हुआ है, क्या बोलेंगे? Primary bronchus. अब ये आगे और पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो रही है, और पार्ट्स में डिवाइड हो रही है, इसे बोलेंगे सेकेंडरी ब्रोंकस, ठीक है, या फिर ब्रोंकियोलस भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? ब्रोंकियोलस। और लास्ट में इनके साथ क्या है, सैक लाइक स्ट्रक्चर्स दिख रही हैं आपको, बहुत सारी सैक लाइक स्ट्रक्चर्स लगी हुई हैं, इन्हें बोलते हैं एल्वियोलाई। क्या बोलेंगे? एल्वियोली भी कहते हैं, सैक लाइक स्ट्रक्चर, जिनका सबसे इंपॉर्टेंट रोल है गैस एक्सचेंज में। आपसे ये क्वेश्चन पूछ भी सकते हैं कि हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में गैस एक्सचेंज का सबसे बड़ा रोल किसका है गैस एक्सचेंज में, तो आप क्या आंसर दोगे? एल्वियोलाई। ठीक है, सबसे बड़ा रोल है गैस एक्सचेंज के अंदर। अब देखो इसके बाद में हमें यहाँ पे लंग्स के लिए कुछ और टर्म्स लिखनी है। देखो आप लोगों को दिख रहा है ये दो लंग्स हैं, बीच में आपको हार्ट दिखाई दे रहा है, दो लंग्स हैं, बीच में क्या है? हार्ट है। ठीक है, आपको एक चीज याद रखनी है कि हमारे जो लंग्स हैं और जो हार्ट है वो किसके अंदर क्लोज रहते हैं। ठीक है, किसके अंदर क्लोज रहते हैं, इसे हम क्या बोलेंगे? Rib cage. क्या बोलते हैं? पिंजरा होता है ना, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं? Rib cage. तो रिब केज के साथ साथ रिब केज के अंदर कौन कौन सी चीजें आती हैं लिख लो। ठीक है, रिब केज यहां पे लिख लो, रिब केज में कौन कौन आएगा? Vertebral column, sternum plus ribs. देखो क्या होता है, ध्यान से देखो, यहाँ पे हमारे एक बोन है जिसे हम बोलते हैं स्टर्नम, ठीक है। स्टर्नम के पीछे क्या है? बिल्कुल स्टर्नम और बैकबोन इस तरीके से हैं और बीच में क्या लगी हुई है? रिब्स, ठीक है। तो ये तीनों मिलके क्या बता, बनाते हैं? रिब केज। ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, रिब केज के अंदर कौन कौन आता है? स्टर्नम है, वर्टिब्रल कॉलम है और रिब्स है, तीनों मिलके क्या बनाते हैं? रिब केज बनाते हैं। ओके, अब यहाँ पे देखिए ये लंग्स है, ये अपने लंग्स हैं। यहाँ पे आपको इस तरीके से स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, इसे क्या बोलते हैं बेटा? ये डायफ्राम। क्या बोलेंगे? डायफ्राम। डायफ्राम का भी बहुत बड़ा रोल है अपनी जो थोरेसिक कैविटी है उसको इंक्रीज और डिक्रीज करने में। जब हम इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन यानी मैकेनिज्म करेंगे Breathing का, तब आपको पता चलेगा। अब यहाँ पे लंग्स के चारों ओर बेटा मेम्ब्रेन होती हैं। अब मैं आपको आगे का थोड़ा सा देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है इन मेम्ब्रेन्स को क्या बोलते हैं? Pleural membrane. यहाँ पे दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में लिक्विड भरा होता है जिसे बोलते हैं प्लूरल फ्लूइड, ठीक है। और ये क्या है? फ्रिक्शन से बचाता है। मैं आपको अभी बना के दिखा देती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, अब नेक्स्ट अपना देखो भाई, अभी हम डायग्राम बना रहे हैं, उससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये थी ट्रैकिया, टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। यहाँ पे अपने लंग्स हैं, ठीक है भाई, ये इस तरीके से अपने क्या है? लंग्स हैं। यहाँ पे क्या है? डायफ्राम है। अब मैं आपको अब यहाँ बता देती हूँ, ये ब्रोंकस आगे डिवाइड हो रहा है, इनको क्या बोलेंगे? ब्रोंकियोलस। आगे और डिवाइड हो रही है, प्राइमरी ब्रोंकियोलस, सेकेंडरी ब्रोंकियोलस, और फिर लास्ट में क्या है? सैक लाइक स्ट्रक्चर है जिन्हें बोलते हैं एल्वियोलाई। ओके, अब यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी है कि जो हमारा लंग है, लंग्स के अंदर क्या होगा? इधर वाला जो लंग है बेटा, इसके अंदर इस तरीके से एक ओब्लीक फिशर होती है। क्या होती है? इस लाइन को क्या बोलेंगे हम? ओब्लीक फिशर। क्या बोलेंगे? ओब्लीक फिशर, ठीक है। इधर वाला जो लंग है उसके अंदर भी हमें दो लाइनें देखने को मिलेगी, एक ऐसे और एक ऐसे, ठीक है। इस तरीके से लाइन देखने को मिलेगी। ऊपर वाली जो लाइन है उसे बोलेंगे हॉरिजॉन्टल फिशर, हॉरिजॉन्टल फिशर, और नीचे वाली जो लाइन है इसे बोलेंगे ओब्लीक फिशर।
ओके बेटा, अब देखिए ये जो लंग है ये टू पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, इसे बोलेंगे सुपीरियर लोब, इसे बोलेंगे इंफीरियर लोब। ठीक है, ये क्या है? सुपीरियर, और ये क्या है? इंफीरियर। सुपीरियर लोब और इंफीरियर लोब। इधर वाला लोब है वो थ्री पार्ट्स के अंदर है बेटा, सुपीरियर, मिडल और इंफीरियर। ये क्या हुआ? सुपीरियर, ये क्या हुआ? मिडल, और ये क्या हुआ? इंफीरियर। ठीक है भाई, ये आपको याद रखना है कि क्या याद रखोगे, लेफ्ट लंग के अंदर, इधर वाली साइड क्या है? लेफ्ट, लेफ्ट लंग के अंदर एक फिशर होती है जिसे लेफ्ट लंग टू पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, और राइट लंग में, राइट लंग में क्या है, दो फिशर्स होती हैं जिसकी वजह से वो क्या है, थ्री पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो रहा है। अब देखो एक चीज और बहुत ही इंपॉर्टेंट, दोनों लंग्स के बीच में यहाँ पे हमारा हार्ट प्रेजेंट होता है इस तरीके से, यहाँ पे क्या है, हार्ट प्रेजेंट होता है इस तरीके से। तो ये जो हार्ट है ना, हार्ट का एक कोना है वो इस वाले लेफ्ट लंग के अंदर घुसा होता है। तो यहाँ पे इस तरीके से, यहाँ पे क्या होगा बेटा, देखो ये वाला जो लंग है इसके अंदर इस तरीके से आपको ऐसे स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी, मतलब अंदर की तरफ थोड़ा सा क्या है, डिप्रेशन होएगी। इसे हम क्या बोलते हैं, कार्डियक नोच। इसे हम क्या बोलेंगे, कार्डियक नोच। यहाँ पे आपसे पूछ सकते हैं कि कार्डियक नोच क्या है, क्या कहोगे, हार्ट है वो लेफ्ट लंग के अंदर थोड़ा सा घुसा हुआ होता है और वहां पे इस तरीके से डिप्रेशन बन जाता है। तो यहाँ पे ये जो कैविटी सी बनी हुई है, इस कैविटी को क्या बोलते हैं, कार्डियक नोच। क्या बोलोगे, कार्डियक नोच बोला जाता है इस कैविटी को। ठीक है, उसके बाद में मैं आपको ये बता दूं कि लंग्स के चारों ओर डबल कवरिंग होती है। ठीक है, बीच में लिक्विड भरा होता है। तो यहाँ पे आप वो देख लीजिए, ये मान लो वन मेम्ब्रेन है, इसे बोलेंगे विसरल प्लूरा, बाहर वाली को क्या बोलेंगे, पेराइटल प्लूरा। एक में ही लिख देती हूँ, दोनों में सेम होगा। ये क्या है, पेराइटल प्लूरा, ये क्या है, विसरल प्लूरा। और दोनों में क्या है, लिक्विड भरा होता है दोनों के बीच में। यहाँ पे जो कैविटी है उसे क्या बोलेंगे, प्लूरल कैविटी, और यहाँ पे जो लिक्विड भरा है उसे प्लूरल फ्लूइड।
ये प्लूरल फ्लूइड क्या करता है? फ्रिक्शन से बचाता है। किससे बचाएगा? फ्रिक्शन से बचाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका लंग्स का इंटरनल स्ट्रक्चर, ठीक है। लंग्स की क्या है? Internal structure. एक और चीज याद रखनी है, दोनों लंग्स के बीच में जो ये स्पेस है, ये जो खाली स्पेस है, इसे क्या बोलते हैं? दोनों लंग्स के बीच में खाली स्पेस को क्या बोलते हैं? मीडियास्टिनम। क्या बोलेंगे इस स्पेस को? ये जो जगह पड़ी है इसे क्या बोलेंगे? मीडियास्टिनम, खाली स्पेस को बोलते हैं। ओके, ठीक है भाई। तो ये लंग्स की स्ट्रक्चर है, ये कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे? मैकेनिज्म करेंगे Breathing का, ठीक है। Breathing का हम क्या करेंगे? मैकेनिज्म। तो नेक्स्ट डायग्राम देखो भाई, ये क्या है? इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन दिखा रखा है बेटा। इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन लिखेंगे यहाँ पे mechanism of breathing, mechanism of breathing, inspiration और एक्सपायरेशन। देखो इंस्पायरेशन का मतलब क्या होता है? एयर को अंदर लेके जाना। एक्सपायरेशन का मतलब क्या होता है? एयर को बाहर निकालना। तो इंस्पायरेशन कैसे करते हैं? देखो नॉर्मली तो हम नॉर्मल कर ही रहे हैं, अगर फोर्सफुली करें तो सांस अंदर लेके जाना क्या है? इंस्पायरेशन। सांस को बाहर निकालना क्या है? एक्सपायरेशन। अब आपको यहाँ पे मेन क्या याद रखना है कि इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन में कौन रोल प्ले करता है। एक चीज याद रखें, इस एरिया को जहां पे हमारे लंग्स प्रेजेंट हैं, जहां पे हमारा डायफ्राम है, इस एरिया को बोलते हैं थोरेसिक कैविटी। क्या बोलते हैं? थोरेसिक कैविटी बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए थोरेसिक कैविटी के अंदर क्या कुछ होता है जब इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन का प्रोसेस होता है। तो थोरेसिक कैविटी के अंदर दो चीजों का रोल होता है, एक तो है डायफ्राम और एक क्या है? इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स। देखो इंटरकोस्टल मसल्स क्या होती है? रिब्स है ना, रिब्स के बीच में मसल्स लगी होती हैं, रिब्स के बीच में मसल्स लगी होती हैं, उन्हें बोलते हैं इंटरकोस्टल मसल्स। तो आपको एक चीज याद रखनी है बेटा, इंस्पायरेशन में चाहे इंस्पायरेशन है चाहे एक्सपायरेशन है, दो चीजें रोल प्ले करती है, एक तो डायफ्राम और एक क्या बोलोगे? Intercostal muscle.
डायफ्राम और कौन हेल्प करेगा? इंटरकोस्टल मसल्स हेल्प करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कौन सी इंटरकोस्टल मसल हेल्प करेंगी, एक्सटर्नल, एक्सटर्नल, ठीक है। और एक्सपायरेशन के अंदर कौन हेल्प करेगी? इंटरनल इंटरकोस्टल मसल और डायफ्राम। इधर क्या लिखोगे? एक्सपायरेशन के अंदर कौन हेल्प करेगा? डायफ्राम तो करेगा ही करेगा। उसके बाद में हम क्या कहेंगे, यहाँ पे हमने क्या लिखी है? एक्सटर्नल, यहाँ पे लिखोगे इंटरकोस्टल मसल्स, बट कौन सी? इंटरनल, ठीक है भाई। तो अब देखो इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन में डायफ्राम और इंटरकोस्टल मसल्स हेल्प कर रही हैं, यहाँ पे एक्सटर्नल और यहाँ पे क्या है? इंटरनल। आपको याद रखना है कहाँ पे एक्सटर्नल इंटरनल, इनका मतलब क्या है? रिब्स है ना, जैसे बेटा ये देखो मैं यहाँ पे बना के दिखाती हूँ, ये रिब्स है, ये रिब्स है, रिब्स के बीच में क्या होती हैं? रिब्स के बीच में मसल्स लगी होती हैं दोनों साइड, बाहर भी और अंदर वाली साइड भी, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे एक्सटर्नल और इंटरनल का मतलब है कि रिब्स के बाहर वाली जो साइड मसल्स लगी हुई हैं और अंदर वाली साइड भी, मतलब इस तरीके से ये बाहर मसल लगी हुई है, अगर हम इनको अंदर वाली साइड दिखाएं तो भाई ऐसे ऐसे अंदर वाली साइड भी होंगी, ठीक है। तो इस तरीके से रिब्स के बीच में जो मसल्स लगी हैं, अब देखो क्या हो रहा है, जब एयर अंदर जा रही है, जब एयर अंदर जा रही है, एयर कहाँ जा रही है? अंदर जा रही है, तो उस टाइम क्या है, अब देखो एयर अंदर जा रही है तो थोरेसिक कैविटी इंक्रीज होएगी भाई, और जब एयर बाहर निकलेगी तो थोरेसिक कैविटी डिक्रीज होएगी, ओके। तो हम क्या बोलेंगे, जब इंस्पायरेशन होता है तो डायफ्राम है वो नीचे चला जाएगा, ठीक है, डोम शेप से कैसा हो जाएगा, फ्लैट हो जाएगा, और रिब्स आगे की तरफ हो जाएंगी, ठीक है। जब एक्सपायरेशन होगा तो डायफ्राम है वापस अपनी पोजीशन में आ जाएगा, रिब्स भी अपनी पोजीशन पे आ जाएगी, यानी थोरेसिक कैविटी का साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ओके। तो ये है इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन। अब देखिए इसके बाद में आपका टॉपिक क्या आता है नेक्स्ट, ये क्या दे रखी है, गैस एक्सचेंज बता रखा है, एल्वियोली की स्ट्रक्चर बता रखी है, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि एल्वियोली है उसकी सरफेस किस टिश्यू की बनी है, एपिथेलियल टिश्यू का कौन सा टाइप है, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पे सीखना है। देखो बेटा ध्यान से समझिए इस चीज को, ये एल्वियोली की स्ट्रक्चर है, ये किसकी स्ट्रक्चर है, एल्वियोली की स्ट्रक्चर है। इसके अंदर क्या है, ये जो इतना एरिया है ना, ये डिफ्यूजन मेम्ब्रेन बना रहा है। ये देखो यहाँ पे क्या है, एक तो ये वाली लेयर है, ठीक है, एक ये वाली है दो, और एक ये वाली है तीन, तीन मेम्ब्रेन है। तो इन तीनों को हम क्या बोलेंगे, इन तीनों को, एक ये री, एक ये री, एक ये री, इन तीनों को क्या बोलेंगे, डिफ्यूजन मेम्ब्रेन। क्या बोलेंगे, डिफ्यूजन मेम्ब्रेन। देखो एक चीज याद रखनी है, जितनी ज्यादा पतली मेम्ब्रेन्स होंगी ना, गैस एक्सचेंज उतना ही अच्छा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है एपिथेलियल टिश्यू की स्क्वैमस एपिथेलियम, जो बिल्कुल पतली होती है, जिससे डिफ्यूजन बहुत इजीली हो सकता है। तो वहां पे कौन सा एपिथेलियम होता है, स्क्वैमस एपिथेलियम होता है, ठीक है। कौन सा एपिथेलियम होता है, स्क्वैमस एपिथेलियम। तो यहाँ पर आप सबसे पहले क्या लिखोगे कि ये जो एल्वियोली की जो ये वाली लाइनिंग है, एल्वियोली की जो ये वाली लाइनिंग है, ये किसकी बनी है आपसे पूछ सकते हैं। ये किसकी बनी है बेटा, ये बनी है, क्या लिखोगे, स्क्वैमस एपिथेलियम। किसकी बनी है, स्क्वैमस एपिथेलियम टिश्यू की बनी है। स्क्वैमस मतलब जिसकी सेल्स बहुत ज्यादा पतली होती हैं। उसके बाद में देखो क्या है, ये वाली जो मेम्ब्रेन है, ये वाली, ये भी स्क्वैमस एपिथेलियम है, ये भी स्क्वैमस एपिथेलियम है, लेकिन यहाँ पे इसका नाम दिया है एंडोथीलियम। क्यों कहा है स्क्वैमस एपिथेलियम को एंडोथीलियम? क्योंकि ये एंडोडर्म से अराइज होती है। ये ब्लड वेसल है बेटा, ये क्या है, ब्लड वेसल है। जब एल्वियोली और ब्लड वेसल्स के बीच में गैस एक्सचेंज होता है ना, ठीक है, तो तभी तो यहाँ से क्या है, ऑक्सीजन इसमें आ जाएगी, CO2 इसमें चली जाएगी। तो ये ब्लड वेसल है, ये एल्वियोली दिखा रखी है। तो ब्लड वेसल की जो मेम्ब्रेन है उसको क्या बोलेंगे, एंडोथीलियम। बनी किसकी है, एपिथेलियम की बनी है, लेकिन एंडोथीलियम नाम क्यों बोला है, एंडोथीलियम इसलिए कहा है क्योंकि ये एंडोडर्म से अराइज हुई है, इसलिए इसका नाम एंडोथीलियम रख दिया, ठीक है। और अब एक चीज और याद रखनी है आपको, एपिथेलियम टिश्यू का एक नेचर है कि एपिथेलियम टिश्यू के साथ हमेशा बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। तो यहाँ पर बीच में ये आपको येलो कलर का दिख रहा है, येलो येलो दिख रहा है, ये क्या है बेटा, ये बेसमेंट मेम्ब्रेन है। तो थर्ड हमारी जो मेम्ब्रेन है वो कौन सी होगी, बेसमेंट मेम्ब्रेन।
इसमें से ये दोनों सेलुलर होती हैं यानी सेल्स की बनी है, और बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या होती है, नॉन सेलुलर। देखो अभी इसको मैं बता देती हूँ आप लोगों को। ये मान लो आपने एपिथेलियम टिश्यू बनाया, ये आपने क्या बनाया, स्क्वैमस एपिथेलियम टिश्यू बनाया, ठीक है। अब जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है इसको नॉन सेलुलर क्यों बोला जा रहा है बेटा, क्योंकि ये एपिथेलियम टिश्यू की जो लेयर है ना, इन सेल से क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन निकलते हैं। इन सेल से, इन सेल से क्या निकल रहे हैं, यहाँ से कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स निकलते हैं और वो नीचे डिपॉजिट हो जाते हैं। नीचे क्या है, डिपॉजिट हो जाते हैं, जिसे हम नाम दे देते हैं बेसमेंट मेम्ब्रेन का, यानी जिसने बेस बना दिया उसको नाम क्या दे देते हैं, बेसमेंट मेम्ब्रेन का नाम दे देते हैं। इसलिए आपको एक चीज याद रखनी है, एपिथेलियम टिश्यू का एक स्पेशल करेक्टर है कि उनकी सेल में से कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन निकल के नीचे डिपॉजिट हो गए और क्या बना लिया बेटा, बेस बना लिया, जिसे हमने क्या बोला है, बेसमेंट मेम्ब्रेन बोला है, ठीक है। तो भाई यहाँ पे तीन अपनी लेयर्स होगी, squamous epithelium, endothelium, basement membrane. इन तीनों को हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन मेम्ब्रेन बोलते हैं। तीनों को क्या बोलेंगे, डिफ्यूजन मेम्ब्रेन। ओके, अब आपको एक चीज याद रखनी है कि यहाँ पे प्रेशर ऑक्सीजन का कितना होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का कितना होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि एल्वियोली के अंदर, ये लास्ट ईयर भी कंपटीशन एग्जाम में पूछा गया था कि एल्वियोली के अंदर प्रेशर कितना है ऑक्सीजन का। तो लिखो बेटा, प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन है वो एल्वियोली में होता है 104 mmHg। Alveoli के अंदर ऑक्सीजन का प्रेशर कितना होता है, 104 mmHg, और CO2 का कितना होता है, तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ PO2, pressure of oxygen, pressure of carbon dioxide कितना होता है एल्वियोली के अंदर, 40, 40 mmHg, ठीक है भाई। प्रेशर है ऑक्सीजन का कितना होता है, 104 mmHg, और CO2 का कितना होता है, 40 mmHg, ठीक है, एल्वियोली में। तो ये आपको याद रखना है। अब देखिए ये एल्वियोली का स्ट्रक्चर हो गया। नेक्स्ट ये क्या दिया हुआ है बेटा, ये डायग्राम हमें ये शो कर रहा है डबल सर्कुलेशन का है। किसका है, डबल सर्कुलेशन का है। यहाँ पे एक चीज आपको याद रखनी है कि कैसे भाई, अ, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। क्या दिया हुआ है यहाँ पे, इसको थोड़ा सा सेट कर दूं, यहाँ पे ये ऐसे है।
यहाँ पे टिश्यूज बने होते हैं, यहाँ पे क्या है अपने टिश्यूज, ठीक है। ये एल्वियोली है। आलू जी, डबल सर्कुलेशन का डायग्राम्स है ये। इसके अंदर देखो क्या बता रखा है, हार्ट के अंदर इधर इम्प्योर ब्लड आता है, इम्प्योर ब्लड आने के बाद में वो यहाँ से कहाँ पे जा रहा है, लंग्स में जा रहा है, लंग्स में प्योर हो रहा है, फिर प्योर होके वापस हार्ट में आ रहा है और हार्ट से पूरी बॉडी पार्ट्स के अंदर जा रहा है। डबल सर्कुलेशन हम हार्ट वाले चैप्टर में फिर से करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो ये एल्वियोली दे रखी है, इसके अंदर अभी मैंने आपको लिखवाया कि एल्वियोली के अंदर ऑक्सीजन का प्रेशर कितना होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर कितना होता है, आपको याद रखना है। और ऑक्सीजन का प्रेशर कितना है बेटा 104 और कार्बन डाइऑक्साइड का कितना है 40। अब आप ये लिखो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, इधर क्या है ब्लू कलर है ना, ब्लू कलर का मतलब क्या है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। यहाँ पे कौन सा ब्लड है, यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर कौन सा ब्लड है, यहाँ पे कौन सा ब्लड है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब क्या है, अनप्योर ब्लड है। तो यहाँ पे आप यहाँ पे प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन लिख लो और प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू लिख लो। ये क्वेश्चन आते हैं इसलिए मैं आपको लिखवा रही हूँ। यहाँ पे लिखो ऑक्सीजन का प्रेशर है 40, कार्बन डाइऑक्साइड का क्या है 45 एम एम एच जी। अब देखो बेटा आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि अनप्योर ब्लड है तो सिंपल सी बात है कार्बन डाइऑक्साइड ही ज्यादा होएगी, ठीक है। उधर क्या है प्योर ब्लड है, प्योर ब्लड के अंदर यहाँ पे लिख लो प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कितना होगा और प्रेशर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कितना होगा, ये लिख लो 95 एम एम एच जी और इधर कितना होगा 40 एम एम एच जी, यानी ऑक्सीजन बढ़ गई है और कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब देखो टिश्यूज के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टिश्यूज के अंदर भी लिख लो, टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन होगी बेटा, यहाँ पे टिश्यूज है मान लो, यहाँ पे अपने क्या है टिश्यू हैं, ऑक्सीजन का प्रेशर होगा 40 और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर होगा 45। अब देखो बेटे एक चीज देखिए, यहाँ पे भी ऑक्सीजन ज्यादा है, यहाँ पे भी ऑक्सीजन ज्यादा है, यहाँ पर भी ऑक्सीजन नहीं यहाँ पे कम है, लेकिन यहाँ पर देखो बेटा टिश्यूज के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है वो कितनी है 45 है, ज्यादा है, ठीक है। ये याद रखना है क्योंकि भाई टिश्यूज में क्या होगा, सेल जब रेस्पिरेशन का प्रोसेस कर रही है तो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है, तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड हमेशा ज्यादा होगी। ओके भाई, टिश्यूज का और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का सेम ही है।
टिश्यू का और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का क्या है, सेम है। नेक्स्ट देखिए, अब देखो यहाँ पे क्या स्टार्ट हो गया बेटा, रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटीज, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर के अंदर, मतलब इसमें से बेटा क्वेश्चन आना ही आना है, इसमें से क्वेश्चन आना ही आना है आप लोगों के। टाइडल वॉल्यूम क्या होती है, देखो टाइडल वॉल्यूम क्या बता रखी है, टीवी। टीवी क्या है आपको देखो वैल्यू पूछते हैं, वॉल्यूम ऑफ एयर इंस्पायर्ड और एक्सपायर्ड, यानी हम नॉर्मली जो Breathing का प्रोसेस कर रहे हैं ना वो टाइडल वॉल्यूम है, ठीक है। आपसे इसकी वैल्यू पूछ सकते हैं, अप्रोक्सीमेटली कितनी होती है, 500 ml होती है, अप्रोक्सीमेट कितनी होती है, 500 ml होती है। और यहाँ पे आपको क्या दे रखी है, एक मिनट की दे रखी है, वो तो वन टाइम है, एक टाइम के अंदर 500 ml है और एक मिनट के अंदर 6000 से 8000 ml है। सीधा आपको इसकी वैल्यू याद रखनी है, टाइडल वॉल्यूम। नॉर्मली हम जो Breathing का प्रोसेस कर रहे हैं, सांस अंदर ले रहे हैं बाहर निकाल रहे हैं, वो टाइडल वॉल्यूम है, ठीक है। नेक्स्ट देखो आईआरवी क्या है, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। इंस्पायरेटरी, हम कितनी एयर फोर्सफुली, जैसे योगा करना है, कितनी फोर्सफुली अंदर लेके जा सकते हैं, कितनी, 25 ml से 3000 ml। ERV क्या है, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, कितनी फोर्सफुली बाहर निकाल सकते हैं योगा, ठीक है, कितनी योगा से अंदर ले जा सकते हैं, कितनी बाहर निकाल सकते हैं, कितनी, 1000 टू 1100 ml। रेसिडुअल वॉल्यूम क्या होती है, देखो बेटा कभी भी लंग्स खाली नहीं होते हैं, ठीक है, भी आप यूं कहें बिल्कुल सारी एयर बाहर निकल जाती है, थोड़ी बहुत एयर है वो लंग्स के अंदर बची रह जाती है, कितनी बची रह जाती है, 1100 से 1200 ml, तो उसे बोलते हैं रेसिडुअल वॉल्यूम, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अब वो तो वॉल्यूम्स होगी, ये है capacity, okay. Inspiratory capacity, inspiratory capacity का मतलब क्या है, total volume of air a person can inspire after a normal expiration, this include tidal volume and inspiratory reserve volume. अब ये क्वेश्चन आता है, आईसी इज इक्वल टू क्या होता है, TV plus IRV. Tidal volume और इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या होता है, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, कितनी हम क्या है नॉर्मली तो अंदर लेके जा रहे हैं, फोर्सफुली भी कितनी अंदर लेके जा रहे हैं, वो इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कितना ले जा सकते हैं अंदर, ठीक है। नेक्स्ट देखो, expiratory, total volume of air can expire after a normal and forceful, दोनों टीवी प्लस ईआरवी। ईआरवी क्या था कि फोर्सफुली कितनी बाहर निकाल सकते हैं, नॉर्मली कितनी बाहर निकालते हैं और फोर्सफुली कितनी बाहर निकाल रहे हैं, ओके। फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी किसके इक्वल है, ERV expiratory reserve volume plus residual volume. Residual volume का मतलब क्या है, कितनी लंग्स के अंदर रह जाती है। फोर्सफुली हमने एयर बाहर निकाल दी, उसके बाद भी कितनी लंग्स के अंदर रहेगी, उसे बोलेंगे functional residual capacity. Vital capacity most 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 important, इसका बहुत बार पूछा जाता है कि वाइटल कैपेसिटी क्या होती है। Maximum volume of air a person can breathe in after a forced expiration. इसके अंदर ईआरवी भी आएगा, इसके अंदर टीवी भी आएगा, इसके अंदर आईआरवी भी आएगा, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम तो होएगी, कितना फोर्सफुली अंदर ले जा रहे हैं, कितना फोर्सफुली बाहर निकाल रहे हैं, वो सारा क्या है, वाइटल कैपेसिटी है। Total lung capacity, total lung capacity के अंदर क्या आएगा, देखो ये क्वेश्चन आया हुआ है बेटा। टोटल लंग कैपेसिटी के अंदर RV plus ERV plus TV plus IRV plus residual volume, ये लिख ही लिया हमने, सब आ जाएंगे इसके अंदर, ठीक है, सब इसके अंदर आ जाएंगे। तो ये सारा आपको बेटा लर्न करना है, इनमें से एक आधा क्वेश्चन हर बार आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिलता ही मिलता है। अब देखिए नेक्स्ट, और आप ये मान लीजिए कि लास्ट टॉपिक है आप लोगों का इस चैप्टर का, क्या है, oxygen dissociation curve. Oxygen dissociation curve, ठीक है। इसमें हम क्या पढ़ेंगे बेटा, ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन और ट्रांसपोर्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। कितनी ऑक्सीजन बाहर निकल रही है, कितनी कार्बन डाइऑक्साइड को हम गेन कर रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं, ऑक्सीजन आ रही है, वो सारा कुछ हम इसके अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। तो भाई देखो ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व के अंदर हम क्या बनाते हैं, एक ग्राफ बनाया जाता है बेटा। एक क्या बनाते हैं हम, इस तरीके से एक ग्राफ बनाते हैं इस तरीके से। इसे क्या बोलते हैं, सिग्मॉइड कर्व। इसे क्या बोलते हैं, सिग्मॉइड कर्व बोलते हैं। ये जो कर्व है ये किस चीज को शो कर रहा है, यहाँ पे तो बेटा ऑक्सीजन का प्रेशर दे रखा है, यहाँ पे एचबी दे रखा है और एचबी का सैचुरेशन शो कर रखा है। सैचुरेशन का मतलब क्या होता है कि भाई जितना हमारे अंदर एचबी है वो सारा का सारा ऑक्सीजन के साथ बाइंड अप हो जाए तो हम क्या बोलेंगे कि एचबी का सैचुरेशन हो गया। समझते हो, सैचुरेशन क्या है कि जितना हमारे अंदर एचबी है वो सारा का सारा ऑक्सीजन के साथ बाइंड अप हो जाए तो उसे हम बोलते हैं कि भाई सैचुरेशन हो गया। क्या हो गया, सैचुरेशन। तो यहाँ पे एचबी सैचुरेशन है, यहाँ पे ऑक्सीजन का प्रेशर है और हमें इस तरीके का कर्व दिख रहा है, इसे हम सिग्मॉइड कर्व बोलते हैं, ठीक है। अब ये कर्व है ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व कैसे है भाई, ये कर्व कभी हमें क्या है लेफ्ट साइड के अंदर मूव करता हुआ दिखता है और कभी ये कर्व हमारा इस तरीके से मूव करता है। तो आपसे ये पूछ सकते हैं कब ये लेफ्ट साइड में शिफ्ट करता है, कब ये राइट साइड के अंदर शिफ्ट करता है, ठीक है। तो भाई लेफ्ट साइड के अंदर कब शिफ्ट करेगा, राइट साइड में ये कर्व कब शिफ्ट करेगा, इसे हमें देखना है। ओके, <clears throat> तो देखो भाई लेफ्ट साइड में कब शिफ्ट करेगा, जब लेफ्ट साइड वाला हम इधर लिख रहे हैं, प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन क्या है, हाई है, ऊपर की तरफ एरो का मतलब क्या है, हाई, हाई पार्शियल प्रेशर है ऑक्सीजन का, प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड का क्या है बेटा, लो है, ठीक है। उसके बाद में लेस हाइड्रोजन आयन है, हाई पीएच है और लो टेम्परेचर है, हाई पीएच है और लो टेम्परेचर है। इन सारी चीजों को आपने याद रखना है, ठीक है, इन सारी चीजों को आपने याद रखना है कि कब ग्राफ लेफ्ट साइड में शिफ्ट करेगा, कब शिफ्ट करेगा, जब ऑक्सीजन का प्रेशर ज्यादा है, कार्बन डाइऑक्साइड का कम है, लेस हाइड्रोजन आयन है, हाई पीएच है और लो टेम्परेचर है, तो कब कहाँ शिफ्ट करेगा, लेफ्ट में। अब राइट में करना है ना, इस सारे का अपोजिट कर दो, ठीक है। राइट में कब ग्राफ शिफ्ट करेगा, जब ऑक्सीजन का प्रेशर कम हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर बढ़ गया, ठीक है, हाई हाइड्रोजन आयंस हो गए हैं, लो पीएच हो गई है और हाई टेम्परेचर हो गया है, तो उस टाइम क्या है, राइट साइड के अंदर शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, राइट साइड में जो शिफ्ट करता है ना उसे बोहर इफेक्ट कहते हैं बेटा। राइट साइड के अंदर जो शिफ्ट करता है उसे क्या बोलते हैं, बोहर इफेक्ट। बोहर साइंटिस्ट ने बताया था राइट साइड वाला, ओके। इसे क्या बोलते हैं, बोहर्स इफेक्ट। भाई लेफ्ट वाला ये तो बेटा नॉर्मल कंडीशन के अंदर होगा ही होगा, मतलब ये सब हमारे अंदर चलता ही है। और ये कब होगा, जब ऑक्सीजन का प्रेशर क्या हो जाए, कम हो जाए, तो एच बी है वो सी ओ टू के साथ बाइंड अप हो जाएगा। किसके साथ बाइंड अप हो जाएगा, सी ओ टू के साथ बाइंड अप हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक चीज देखिए बेटा, ऑक्सीजन जब बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट होती है तो किस तरीके से होती है। हेडिंग लगाओ, ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का जब ट्रांसपोर्टेशन होता है तो कैसे होता है, एक क्वेश्चन आता है कि एक एचबी का मॉलिक्यूल कितने ऑक्सीजन को अपने साथ ले जाता है। तो देखो भाई, एचबी की स्ट्रक्चर इस तरीके से होती है बेटा।
इसके अंदर दो अल्फा, दो अल्फा और दो क्या होती हैं, बीटा चेन्स होती हैं। दो अल्फा दो बीटा चेन्स होती हैं। ये एचबी की स्ट्रक्चर है। अब ऑक्सीजन देखो कैसे बाइंड अप होता है, एक ऑक्सीजन इसके साथ, एक ऑक्सीजन इसके साथ, एक ऑक्सीजन इसके साथ, एक ऑक्सीजन इसके साथ। तो आपा क्या कहेंगे, एक एचबी है वो चार ऑक्सीजन को बेटा अपने साथ कैरी करता है। एक एचबी है फोर ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स को अपने साथ क्या करता है, बाइंड अप करता है। ठीक है, समझ में आ रहा है बेटा? अब देखो आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि एचबी अगर ऑक्सीजन के साथ बाइंड अप होता है तो क्या बनाता है, क्या बोलोगे, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। क्या बनाता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। एचबी जब ऑक्सीजन के साथ बाइंड अप होता है तो क्या बनाता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। तो हीमोग्लोबिन आप याद रखेंगे 97% ऑक्सीजन ऐसे ही ट्रांसपोर्ट होती है हमारी बॉडी में। 97% ऑक्सीजन है वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्म में हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्ट होती है। और 3% ऑक्सीजन है वो क्या है, प्लाज्मा में घुली हुई होती है। क्या लिखोगे, डिसॉल्व्ड इन प्लाज्मा, प्लाज्मा में घुली हुई फॉर्म के अंदर 3% है वो बॉडी के अंदर पहुंच जाती है। ठीक है, नेक्स्ट लिखिए transport of carbon dioxide, transport of carbon dioxide. अब देखो कार्बन डाइऑक्साइड, देखो ऑक्सीजन तो दो तरीके से बॉडी के अंदर पहुंचेगी, 97% तो एचबी के साथ, 3% क्या है प्लाज्मा के साथ। अब CO2 कैसे ट्रांसपोर्ट होती है, देखो ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2, CO2 हमारी बॉडी से तीन तरीके से बाहर निकलेगी बेटा। कैसे कैसे निकलती है, एक तो dissolve form in plasma, dissolved in plasma, plasma में कितनी घुली होती है बेटा, 7%, ठीक है। उसके बाद में बाइकार्बोनेट आयंस की फॉर्म में 70%, बाइकार्बोनेट आयंस की फॉर्म में कितनी, 70%। आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि CO2 को बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट करने का काम कौन सा एंजाइम करता है? CO2 को बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट करता है कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम।
कौन सा एंजाइम? कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम। और ये एंजाइम कहाँ पे होता है? हमारी आरबीसी में होता है, याद रखना। ये क्वेश्चन बहुत बार कंपटीशन एग्जाम में आया हुआ है कि आरबीसी के अंदर कौन सा एंजाइम होता है, कौन सा होता है? कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम है, वो हमारी आरबीसी में प्रेजेंट होता है। और ये 70% कार्बन डाइऑक्साइड को बाइकार्बोनेट्स आयंस में कन्वर्ट करके लंग्स तक पहुंचाता है और वहां से फिर बॉडी से बाहर। तीसरा टाइप क्या है कि आरबीसी है, उसके अंदर मान लो एचबी के साथ बाइंड अप हो जाए, आरबीसी में CO2 किसके साथ बाइंड अप हो जाए? एचबी के साथ बाइंड अप हो जाए, तो कितनी होती है? 20 से 25%। क्या बनाता है? Carb amino haemoglobin, carb amino haemoglobin, ठीक है। और कितना? 20 से 25% ऐसे CO2 बाहर निकलती है कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन की फॉर्म के अंदर। ओके, ठीक है भाई। अब देखिए नेक्स्ट हमारा टॉपिक है रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन का जो रेगुलेशन है वो कहाँ पे होता है? लिखो regulation of respiration, regulation of respiration. Respiration को कौन रेगुलेट करता है? ठीक है, कौन रेगुलेट करेगा? सबसे पहले तो लिखो इसके अंदर नर्वस सिस्टम का रेगुलेशन होता है तो उसे बोलते हैं नर्वस रेगुलेशन, ठीक है। इसके अंदर कौन आता है? फर्स्ट आप लिखिए रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, जो कहाँ पे होता है? मेड्यूला ओब्लांगेटा में। रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर कहाँ होता है? मेड्यूला ओब्लोंगेटा, ठीक है। और दूसरा क्या है, इसका सेंटर होता है न्यूमोटैक्सिक सेंटर, ये कहाँ पे होता है? पोन्स रीजन में। न्यूमोटैक्सिक सेंटर ये कहाँ पे होता है? ब्रेन के पोन्स रीजन में, पोन्स वेरोलाई बोलते हैं जिसे। कहाँ पे होता है? पोन्स रीजन के अंदर होता है। तो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर क्या करता है बेटा? ये कोज करता है इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन को, मतलब नॉर्मल बना के रखना है, नॉर्मली बना के रखता है। देखो आपको याद रखना है, इंस्पायरेशन है वो हमारे अंदर होता है बेटा दो सेकंड में, यानी दो सेकंड में हम एयर अंदर लेके जाते हैं। एक्सपायरेशन होता है तीन सेकंड के अंदर, यानी टोटल टाइम कितना हो गया इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन का? Five second.
कितना हो गया है? फाइव सेकेंड। तो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है वो इस चीज को कंट्रोल करता है बेटा, ठीक है। इंस्पायरेशन होता है दो सेकेंड में, एक्सपायरेशन होता है तीन सेकेंड के अंदर। और आपसे अगर ये पूछा जाए कि नॉर्मल अडल्ट है वो एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है, नॉर्मल अडल्ट है वो एक मिनट के अंदर कितनी बार सांस लेता है, तो आप क्या कहोगे? बारह से सोलह बार, ठीक है। एक मिनट के अंदर twelve to sixteen time per minute, okay, twelve to sixteen times per minute. तो भाई इस सारे को कौन कंट्रोल करता है? रेस्पिरेटरी रिदम सिस्टम, ठीक है। अब क्या है, जो न्यूमोटैक्सिक सेंटर है वो इसको कंट्रोल करता है। भाई इंस्पायरेशन का दो सेकंड होना चाहिए, एक्सपायरेशन तीन सेकंड होना चाहिए। ये कौन ये कंट्रोल करता है? अभी कहीं इंस्पायरेशन का टाइम ज़्यादा हो गया, एयर अंदर जा रही है, अंदर जा रही है, जाई जा रही है और इतनी ज़्यादा भर जाए कि भाई ये हमारा पार्ट ही है वो फट जाए, ठीक है, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो ये दोनों मिलके क्या है, इस चीज़ को करते हैं कंट्रोल, ठीक है भाई। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है बेटा, आगे डिसऑर्डर्स दे रखे हैं, अस्थमा है, एम्फाइसीमा है, ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है, तीन है, लिख लो disorders, asthma, emphysema, occupational respiratory disorder. देखो तीनों क्या है, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हैं, तीन ही आपको करने हैं इसके अंदर। अस्थमा तो हमें पता है क्या है, एलर्जी है बेटा। अस्थमा क्या है, एलर्जी है। और इसके अंदर क्या होता है, स्वेलिंग आ जाती है ब्रोंकाई और ब्रोंकियोलस के अंदर, ठीक है। इसमें क्या होता है, स्वेलिंग आ जाती है, swelling in bronchi and bronchioles, swelling आ जाएगी। इसमें क्या होता है बेटा, एल्वियोली की जो मेम्ब्रेन है ना वो रप्चर हो जाती है, ब्रेक हो जाती है, एल्वियोली डैमेज हो जाती है, एल्वियोली डैमेज हो जाएगी तो सांस लेने में दिक्कत आएगी। ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स में क्या है बेटा, इन्होंने ये बताया कि जो ऐसी इंडस्ट्रीज में काम करते हैं जहाँ पे कोई पत्थर का काम हो रहा है, कोई कपड़े का काम हो रहा है ना, तो वो अंदर जाता है, अंदर जाके लंग्स में डिपॉजिट हो जाता है और फिर धीरे धीरे लंग्स है वो डैमेज हो जाते हैं। तो भाई इनको क्या है, हमेशा बचने के लिए मास्क पहनना चाहिए, ठीक है, क्या पहनना चाहिए, मास्क। तो ये आप लोगों का बेटा चैप्टर है Breathing and exchange of gases है वो कंप्लीट हो गया है। ओके, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।